Hey guys, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ अपना व्लॉग, तो एंजॉय कीजिएगा, बने रहिएगा एंड तक। नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगर थोड़ा सा भी मेरा वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। And thank you so much for watching my video and loving my video. आप सभी का सपोर्ट है, इसीलिए फ्रेंड्स मैं काफ़ी कोशिश करती हूँ कि अच्छे वीडियो शेयर कर सकूँ। एंड thank you, आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया। गुड मॉर्निंग एवरीवन। मॉर्निंग के फाइव थर्टी ए एम हो चुके हैं और मैं आई हूँ किचन में। रोशनी गई है नहाने और ये स्कूल का जो lunch बॉक्स प्रिपेयर कर रही हूँ मैं रखने वाली हूँ टिफ़िन में सैंडविच। थोड़े से तेल को मैंने गर्म किया है, साथ में सरसों को क्रैकल होने दिया था। बारीक कटा हुआ इसमें प्याज, मिर्च और करी पत्ता को थोड़ा सा हल्दी डालकर ना भून लेंगे। तो आलू की स्टफिंग वाली सैंडविच होने वाली है। रात में ही मैंने आलू को बॉईल करके रख लिया था ताकि सुबह बिल्कुल भी टाइम नहीं रहता एक्चुअली। तो इसमें थोड़ा सा मैंने मसाले ऐड किया, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, साथ में नमक स्वाद अनुसार ऐड किया है। तो मसाले को मैंने भून लिया था। इसके बाद थोड़ा सा मटर डालकर इसको और अच्छे से चला लिया, क्योंकि ये फ्रोज़न मटर है ना, जल्दी पक जाता है। और इसके बाद बस मैं इसमें डाल दूँगी बॉईल किया हुआ आलू और इसको अच्छे से जो है ना चला लेंगे थोड़ा सा मीडियम फ्लेम पर। और ये अच्छे से मैं मैश कर लूँगी, बिल्कुल मिक्स हो जाना चाहिए। तो स्टफिंग में थोड़ा सा जो आलू की स्टफिंग होती है ना, इसमें थोड़ा सा अमचूर या आप नींबू का रस ऐड करते हो तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने थोड़ा सा अमचूर डालकर और अच्छे से आलू के मसाले को ना भून लिया है और ये बिल्कुल तैयार है स्टफिंग के लिए। और इसी से जो आलू बुंडा आलू चॉप है ना, वो भी बन जाता है आराम से, क्योंकि आलू बहुत ज़्यादा वर्सेटाइल होता है। आलू की सब्जी, आलू के इतने वैरायटी आइटम होते हैं ना कि पूछो ही मत। और इस तरह से जो है ना मैंने ये ब्रेड लिया है और ये थोड़ा सा छोटा साइज़ का ब्रेड है एक्चुअली। जो बड़े साइज़ का रहता है ना सैंडविच ब्रेड, वो तो काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं। ये बिल्कुल ठीक है, जो टिफ़िन के हिसाब से इसका परफेक्ट है। तो इस तरह से अच्छे से मैं पूरा फुल स्टफिंग करूँगी ये पोटैटो वाला आलू की स्टफिंग। तो जब स्टफिंग अच्छे से करते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा टेस्ट भी लगता है। थोड़ा थोड़ा भरेंगे तो उतना मज़ा नहीं आता। और मैंने थोड़ा सा बटर लगा लिया है नेक्स्ट स्लाइस में और इसके ऊपर मैंने रात में ही धनिया पत्ता की चटनी ना थोड़ा एक्स्ट्रा बना कर रख ली थी और उसे ही मैं ऐड करूँगी। तो ये वही नॉर्मल सी जो धनिया पत्ता की जो चटनी होती है ना, जो खाने का स्वाद बढ़ा देती है, बस वही वाला है। मैंने धनिया पत्ता को उसमें टमाटर ऐड किया था, साथ में दो से तीन मिर्च ऐड किया था, अदरक लहसुन ऐड किया था और थोड़ा सा नमक डालकर इस तरह से मैंने थोड़ा सा जीरा पाउडर डालकर पीस लिया है बिल्कुल। और ये चटनी बनकर तैयार है। इस तरह से सैंडविच में लगाकर जब करते हैं ना तो आप चाहे तो मेयोनीज़ भी लगा सकते हैं, चीज़ स्लाइस भी ऊपर से रख सकते हैं, बट मैंने इसको सिंपल ही रखा है। ये ग्रीन चटनी से ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। और मैं इसको टोस्टर में इसको ना ग्रिल कर लूँगी, ग्रिल सैंडविच बन जाएगा ये। आप चाहे तो इस समय ना बीच में इसमें जो है चीज़ स्लाइस रख सकते हो अपने पसंद का कोई भी, बट मैंने simple potato stuffing with green chutney रखा है। ये ऐसे भी काफ़ी ज़्यादा टेस्ट लगता है क्योंकि इसमें जो हमने फ्राई मसाला कर दिया ना तो उससे ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगने वाला है। और इस तरह से मैंने ये पीसेस में कट कर लिया है। रोशनी का टिफ़िन लगा दूँगी। तो बस इसके टिफ़िन में मैंने सैंडविच जो कट करके रखा था, इस तरह से स्लाइस में क्या है ना, इसका टिफ़िन का जो स्पेस है उस तरह से बिल्कुल आ चुका है। और साथ में इसमें जो भी मेरे पास अभी फ्रूट्स थे वही बाकी का जो है ना दे दिया था मैंने, क्योंकि अभी ख़त्म हो गए, मुझे जाना पड़ता है खुद से, फिर लेके आना पड़ता है। अगर ऑनलाइन से परचेस करते हैं ना तो वो कई बार ख़राब भी आ जाता है। तो और साथ में आलमंड्स है, यानी बादाम छील कर मैंने रख दिया था, रात में ही मैं सोख करके रख देती हूँ, उसको बच्चे को दे देती हूँ छील कर। और साथ में एप्पल है, मैंने स्पून रख दिया है और ये टिफ़िन बनकर तैयार है। तो टिफ़िन तो बन चुका है और अब मैं बनाने वाली हूँ रोशनी और मेरा दोनों का फेवरेट है ये ओट्स। काफ़ी सारे वेजिटेबल्स मैं डालकर बनाती हूँ फ्रेंड्स। ये केलॉग्स वाला ओट्स है और इसे मैं बनाऊँगी तो एक बोल के करीब मैंने ओट्स लिया है। थोड़ा सा तेल में बस सरसों को ऐड करना है। इसके क्रैकल होने के बाद बस मैं इसमें डाल दूँगी मूँगफली। मूंगफली का टेस्ट ना मुझे जैसे पोहा में, उपमा में, ओट्स में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। मूंगफली को हल्का सा भून लेने के बाद इसमें बारीक कटा हुआ प्याज है, मिर्च है, साथ में जो भी वेजिटेबल्स है ना आपके पास बारीक कटा हुआ वो ऐड कर दीजिए। मैंने इसमें बीन्स, गाजर ऐड किए, चाहे तो गोभी, ब्रोकली कुछ भी डाल सकते हो। थोड़ा सा नमक डाल लिया ताकि ये जल्दी से ना थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। थोड़ा सा क्रंच भी रहने देना। साथ में करी पत्ता ऐड कर लिया है और इसको हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए अच्छे से पका लिया था वेजिटेबल्स को। इसके बाद जो सीजनिंग है मसाले वो ऐड करूँगी। थोड़ा सा बिल्कुल हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड करके मसाले को मैंने पका लिया था। और इसके बाद जो है ना मैंने ओट्स डाल लिए थे और साथ में स्वाद अनुसार नमक ऐड करना है। थोड़ा सा मैंने पहले भी डाला है इसलिए उस हिसाब से मैंने ऐड किया है। और नमक मैं अभी थोड़ा सा कम ही डालूँगी फ्रेंड्स। और इसके बाद जो है ना अच्छे से एक मिनट कुक करने के बाद बस मैंने इसमें फ्रोज़न मटर ऐड कर दिया है। और अगर फ्रेश मटर हो तो पहले से ही आप हल्का सा उसे भून लीजिए। ये फ्रोज़न मटर है तो जल्दी कुक हो जाता है। एक बोल के करीब जैसे कि ये ओट्स है करीब इसमें मैं चार कटोरी के करीब पानी ऐड करूँगी, क्योंकि ये ना थोड़ा सा सोखता है काफ़ी। और इसके बाद आधे पाउच के करीब मैंने मैगी का मैजिक मसाला ऐड किया है। इससे काफ़ी ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगा और स्वाद भी, हेल्थ भी, सारी ही चीज़ें एक में आपको मिल जाएगी। वेट लॉस के लिए भी ये रेसिपी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मेरा पर्सनल फेवरेट है। रोशनी को भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है तो वो खा लेती है। जब भी मैं अपने लिए बनाती हूँ ना तो रोशनी बोलती है मुझे भी खाना है, तो वो अच्छे से खा लेती है। जैसे दलिया हुआ, ओट्स हुआ, ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है, वेट लॉस के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। आप अपने हिसाब से इसमें मसाले वगैरह कम डाल कर भी बना सकते हो, तो ये काफ़ी अच्छा सा ऑप्शन है। तो बस मैंने मीडियम फ्लेम पर ओट्स को अच्छे से कुक कर लिया था, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाने तक, और ये बनकर तैयार है। रोशनी को मैंने दे दिया था, वो खा ली है, ब्रेकफास्ट हो चुका है। इसके बाद वो तैयार होके सीधा गई है स्कूल और मैं फिर रिटर्न बैक करती हूँ अपने किचन में। चाय मैंने बना लिया है एज़ यूजुअल, मेरे रोज़ का जो रूटीन है, चाय बनाना है, नाश्ता बनाना है, खाना बनाना है, कपड़े धोना है।
आई थिंक सभी होम मेकर का यही काम होता है। खैर ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्योंकि हम जैसे कि अपना घर संभालते हैं, बड़े प्यार से संभालते हैं, रखते हैं, तो ये सभी कोई करते हैं। इसके बाद जो है ना चाय मैंने बना ली थी, तो पापा अभी तक आए नहीं है, तो मैंने सोचा चलो बेड वगैरह मैं लगा लेती हूँ। तो मॉर्निंग में ही पावर कट हो गया था, अभी करंट बिल्कुल भी नहीं है, इसीलिए आपको अंधेरा दिख रहा होगा। और इसके बाद जो भी थोड़े बहुत मॉर्निंग के जो बर्तन थे ना वो मैंने क्लीन करके रख दिया था। और जैसे कि अभी तक लाइट तो आई नहीं थी, करंट ऑफ था अभी तक, तो आ जाती है कभी कुछ वक्त भी ले लेता है, तो लाइट का कोई भरोसा होता नहीं है यहाँ पर एक्चुअली। तो इसके बाद मैंने ना तवा में ही पापा के लिए सैंडविच सेक दिया था सेम प्रोसेस से, और एक पीस और था तो उसको भी मैंने रख दिया था। साथ में सॉस है, चाय है, तो पापा को मैं दे दूँगी। तो वो सैंडविच वगैरह तो खा लेते हैं, जैसे कि पाव भाजी भी खा लेते हैं। हाँ कुछ चीज़ें हैं जैसे नूडल्स वो नहीं खाते, पास्ता नहीं खाते हैं, तो ये चल जाता। अभी मैंने यही बना के दे दिया था। और इसके बाद फ्रेंड्स मेरा नहाना धोना हुआ है, सारा वर्क करने के बाद, किचन को निपटाने के बाद, और मैं नहा चुकी हूँ। और इसके बाद जैसे कि रोज़ का रूटीन है मेरा, सबसे पहले जो है ना मैं पूजा करती हूँ और मैं तैयार हो चुकी हूँ। इस तरह से एक मैंने टॉप पहना है और साथ में ये लेगिंग्स है बस। और मेरी हो रही है अभी पूजा मॉर्निंग की, जो मैं अक्सर करती हूँ। तो फ्रेंड्स भगवान श्री कृष्ण कहते हैं इस दुनिया में कोई भी चीज़ स्थायी नहीं रहता। दुख के बाद सुख आता है, तो सुख के बाद दुख भी अनिवार्य है, वो आएगा ही आएगा। तो हमें इसी परिस्थितियों को जो जीते हैं ना, इसे ही कहते हैं ज़िंदगी। किसी के पास कितना भी ज़्यादा धन दौलत है बट वो किसी काम का नहीं है। जब तक आपके पास है लोग आपको पूछते हैं, नहीं रहते ना कोई किसी को नहीं पूछता है। तो बस जो साथ में हमारे जाता है वो जाता है, तो केवल जो है ना कर्म है। तो इसलिए कहते हैं कि अच्छे कर्म कर लीजिए क्योंकि वही हमारे साथ जाता है। बाकी ये धन दौलत हम खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही हमें जाना है। तो यही सच्चाई है दुनिया में, चाहे वो रिश्ते नाते सब कुछ एक दिन छूट जाना है। तो भगवान जी की पूजा होने के बाद बस मैं करूँगी अपना नाश्ता। तो मैंने कैसरोल में ऑलरेडी रख दिया था ये जो ओट्स है ना, तो अभी तक ये गर्म है। बस मैंने चाय गर्म कर ली थी, तो अभी मैं कर रही हूँ अपना ब्रेकफास्ट और करीब इलेवन थर्टी हो चुके हैं। तो अब मैं आई हूँ किचन में और बारह बज चुके हैं फ्रेंड्स, आफ्टरनून टाइम हो चुका है lunch बनाने का। और थोड़ा सा प्रिपरेशन मैं करूँगी। बासमती राइस है, मैंने इसका जो है ना पुलाव बनाऊँगी। तो इसको मैं वॉश करके अच्छे से सोक करके रख दूँगी पानी में, ताकि जब मैं इसको कुक करूँ ना तो ये अच्छे से फूल जाए। इससे क्या होता है चावल भी अच्छे बनते हैं। तो ये जब तक फूल रहा है तब तक मैं और प्रिपरेशन कर लूँगी। तो मैं बनाने वाली हूँ ये सोयाबीन होता है ना न्यूट्रेला, इसको मैंने फोर मिनट्स के लिए बॉइलिंग वाटर में डालकर अच्छे से इसको बॉईल कर लिया था। तो इसका मैं बनाने वाली हूँ Soya chilli.
तो जैसे कि चाउमीन हुआ, फ्राइड राइस के साथ ना Soya chilli काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, सोया मंचूरियन भी कह सकते हैं इसको। और ये काफ़ी अच्छे से जैसे कि जो ड्राई वाला बनता है, थोड़ा सा लिक्विड वाला बनता है, तो मैं थोड़ा सा हल्का सा ना ड्राई वाला बनाऊँगी, काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनता है। तो चावल भी जो है ना वेजिटेबल वगैरह सब मैंने कट करके रख लिए थे और चावल भी अच्छे से फूल चुका है, बस मैं उसको अभी तड़का लगाऊँगी। तो पुलाव बना रही हूँ। तो इसमें मैंने तेल को गर्म किया था, सारे खड़े मसाले हैं ना, जैसे कि तेज़पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, ये सारा जीरा को पका लिया था। और इसके पकने के बाद सबसे पहले मैंने हल्का सा सौटे कर लिया था। थोड़ा सा प्याज है, साथ में मिर्च है, अदरक और लहसुन बारीक चॉप किया, उसको पहले कुक कर लिया था। फिर जो भी वेजिटेबल्स हैं ना वो ऐड कर दीजिए। जैसे कि मेरे पास जो है ना गाजर था, बीन्स था, गोभी वगैरह सब कुछ डाल के बनाइए, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। बट गोभी भी अभी काफ़ी ज़्यादा महँगा आ रहा है। और इसको थोड़ा सा हाई फ्लेम पर मैंने भून लिया था सब्जी और इसके बाद मटर ऐड कर दिया है, इसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। ये फ्रोज़न मटर है और अभी जो फ्रेश मटर हमारे यहाँ नहीं आया है। इसके बाद ये अच्छे से जो सब्जी है ना पक चुकी है। मैंने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दिया अराउंड वन टीस्पून के करीब और इसमें मैं डाल दूँगी स्वाद अनुसार नमक ऐड करूँगी जो चावल के हिसाब से मैंने ऐड किया है। और चावल ये अच्छे से फूल चुका है। नॉर्मल राइस से भी बना सकते हैं कि वो भी अच्छा ही लगता है फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे वेजिटेबल्स है। तो नमक मसाला अगर अच्छे से पड़ता है, काफ़ी सारे जो वेजिटेबल्स है तो ऑलरेडी ये टेस्टी बन ही जाएगा। तो मैंने बस इसमें बासमती राइस लिया है और इसको डाल दिया। अभी इसको अच्छे से मैंने चला लिया था। जो इसमें थोड़ा सा पानी रहता है वो सूख चुका है और एक कटोरी जैसे कि राइस है, इसमें मैंने दो कटोरी के करीबन पानी ऐड किया है। और इसमें कई बार होता है ना पानी थोड़ा सा ज़्यादा भी लग सकता है या कम भी, डिपेंड करता है। मैंने बासमती जो राइस लिया है ना वो दावत का लिया है और इसको मैं और इसमें मैंने वन टीस्पून के करीब जो विनेगर ऐड किया है, जिससे कि जो चावल है ना खिले खिले पकते हैं। और बस इसको मैंने थोड़ा सा ढक के रख दिया था बिल्कुल स्लो फ्लेम पर और ये बनकर तैयार है पुलाव, बिल्कुल खिले खिले राइस बने हैं। और अब मैं बनाऊंगी soya chilli, soya Manchurian actually. और इसमें बस सोयाबीन बॉईल किया हुआ मैंने लिया है, थोड़ा सा नमक ऐड कर लिया है, मिर्ची पाउडर ऐड किया है। और इसमें मैं डालने वाली हूँ अदरक और लहसुन का पेस्ट डालूंगी, अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा एक्चुअली ये। और बस इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा ना जो मिक्स कर लेंगे ये मसाले को। और इसके बाद थोड़ा सा इसमें जो मैदा डलता है साथ में कॉर्नफ्लोर, तो मैदा इसमें मैंने वन टेबल स्पून छोटे वाले जो है ना चम्मच के बराबर डाला है। हाफ टेबल स्पून इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। इन दोनों चीज़ों से थोड़ा सा क्रिस्पी बनता है, अच्छा बनता है। और इसको इतना ही डाला है कि अच्छे से कोट हो जाए। आप चाहे तो हल्का सा पानी का जो छिटका डालते हैं ना, डाल के इसको कोट कर सकते हैं, बट ये ऑलरेडी इस तरह से बिल्कुल कोट हो चुका है। ओवर जो है ना मैंने मैदा वगैरह का यूज़ नहीं किया है। और हाई फ्लेम पर तेल को गर्म कर लेना है, फिर इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर इन जो है ना सोयाबीन को अच्छे से फ्राई कर लेना, बिल्कुल क्रिस्पी होने तक। कई बार आपने मार्केट में खाया हुआ काफ़ी क्रिस्पी लगता है और उसका जो सॉस होता है ना सारा कुछ मंचूरियन का काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। बस मैं इसको अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लूँगी। थोड़ा सा क्रिस्पी जैसा आप करोगे ना तो काफ़ी अच्छा जो मंचूरियन बनने वाला है। ऐसे भी आप इसको खा सकते हो क्योंकि इसमें सारे मसाले डले हुए हैं। और बस इसको मैं तड़का लगाऊंगी। थोड़ा सा मैंने तेल डाला है और इसमें मैंने प्याज, बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन को एक साथ थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। कोई भी चीज़ को ओवर कुक नहीं करना है, वरना वो टेस्ट नहीं आता है। और इसमें साथ में मैं थोड़ा सा मिर्च भी ऐड कर दूँगी। ग्रीन चिलीज़ का टेस्ट जो है ना मंचूरियन वगैरह में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, फ्रेशनेस। और बस इसको हल्का सा सौटे करना है इसके बाद। और इसमें मैंने शिमला मिर्च ऐड किया है एक मीडियम साइज़ का। आप चाहे तो बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं या मोटे टुकड़े में भी, जैसा आपको पसंद है उस हिसाब से भी जैसे डलता है जो रेस्टोरेंट स्टाइल में जो बनता है। तो बस इसको भी एक मिनट के लिए मैंने कुक कर लिया है क्योंकि ऑलरेडी शिमला मिर्च जल्दी पक जाता है। बस इसमें सीजनिंग ऐड किया है, थोड़ा सा नमक, मिर्ची पाउडर, साथ में चिली फ्लेक्स ऐड किया है, ब्लैक पेपर पाउडर ऐड किया है और इसमें थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब ऐड किया था, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। ये सारा चीज़ थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। और इसमें थोड़ा सा बिल्कुल सोया सॉस ज़्यादा डाल देंगे तो क्या होता है, ब्लैक दिखता है, अच्छा भी नहीं लगता, टेस्ट ख़राब हो जाता है। थोड़ा सा विनेगर, साथ में चिली सॉस मैंने ऐड कर दिया है। और इसमें जो है ना लास्ट में मैंने टोमेटो सॉस ऐड किया है। और इस समय फ्लेम को बिल्कुल जो है ना स्लो कर देती हूँ मैं अक्सर, क्योंकि जब इसमें स्लरी ऐड करते हैं तो ये थिक होने लगता है। तो इसमें ना आधे बोल के करीब मैंने पानी लिया था और वन छोटे चम्मच के करीब मैंने कॉर्नफ्लोर को मिक्स कर लिया था, उसे ही मैंने ऐड किया है। और फ्लेम को इस समय थोड़ा सा स्लो रखा है। इसमें हल्का सा पानी और मैंने ऐड कर दिया है। और ये सॉस को थोड़ा सा एक मिनट के लिए मैंने पकने दिया था बिल्कुल स्लो फ्लेम पर, क्योंकि ये जल्दी से थिक होने लगता है। बस इसमें जो फ्राई किए हुए सोयाबीन है ना वो ऐड कर देना। अगर आपको थोड़ा सा ग्रेवी वाला बनाना है तो थोड़ा सा ही पकाइए, अगर आपको जो है ना जो क्रंच वाला पकाना है, थोड़ा सा ड्राई वाला, तो फटाफट से थोड़ा सा हाई फ्लेम पर इसको चला लीजिए। बस ये बनकर तैयार है। और ये काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी भी लगेगा, अंदर से मॉइस्ट रहेगा और इसका जो सॉस है ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा बना था फ्रेंड्स। लेकिन पापा है ना सोयाबीन नहीं खाते हैं, बट मैं पुलाव बनाई हूँ तो वो खा लेंगे, तो उनके लिए मैं Raita भी बनाने वाली हूँ। तो Raita के लिए मैंने फ्रेश दही लिया है और जैसे कि हम लोग को तो मंचूरियन भी चल जाएगा फ्राइड राइस के साथ या पुलाव के साथ भी अच्छा लगता है, बट ये Raita उनको थोड़ा सा बना के दे दूँगी, थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा ही बना रही हूँ। और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है दही में, भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड किया, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च भी आप ऐड कर सकते हो। और इसमें खीरा और बारीक कटा हुआ बस प्याज ऐड किया है। आप चाहे तो इसमें गाजर वगैरह जो भी पसंद है ना वो वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हो। हल्का सा पानी मिक्स किया है। तो मेरे पास एक्चुअली धनिया पत्ता नहीं था तो मैंने किसी में भी नहीं डाला है, क्योंकि मैंने रात में ही जो है ना ग्रीन चटनी बना ली थी, तो उसी में धनिया पत्ता जो है ना ख़त्म हो चुका था। तो बस इसी तरह से Raita बन चुका है। बस मैं थोड़े से पराठे सेकूँगी, पापा जो है ना पुलाव भी खा लेंगे, पराठे से जो है ना Raita भी अच्छा ही लगता है। तो वो भी जो वेजिटेबल Raita है या इवन बूंदी का Raita भी पराठे से अच्छा जाता है फ्रेंड्स। और इसके बाद जो है थोड़े से पराठे मैंने सेक लिए थे, कुक टॉप जो है थोड़ा सा क्लीन कर लिया है मैंने और बस ये सेक चुका है, क्योंकि वो मंचूरियन नहीं खाते हैं बट रोशनी को अच्छा लगता है। इवन फ्राइड राइस के साथ तो उसका कॉम्बिनेशन ज़बरदस्त रहता है, बट हाँ ये पुलाव भी बहुत अच्छे बने हैं, तो इसके साथ भी ये जो मंचूरियन है ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाने वाला है सोया वाला। तो बस ये तैयार है आज का हमारा lunch. तो ये वेजिटेबल पुलाव है, साथ में ये Raita है और ये है मंचूरियन। मैं आपको प्लेटिंग करके दिखा रही हूँ। ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा टेम्पटिंग और डिलीशियस बना है।
तो पापा को मैंने खाना दे दिया था। मंचूरियन तो वो नहीं खाते, बट हाँ पुलाव था, पराठा और साथ में Raita था, तो उनको मैंने दे दिया था। इसके बाद जो है ना वेजिटेबल्स वगैरह मैंने मंगाए थे, वो आ चुके हैं। रोशनी को मैं कोचिंग से ले आई थी और जो है ना खाना थोड़ा सा गर्म करके मैंने उसको दे दिया है। और जैसे कि शाम के करीब साढ़े चार हो चुके हैं फ्रेंड्स, और इसके बाद जो भी है ना कपड़े वगैरह भी ऑलमोस्ट सूख चुके थे, तो वो मैं ले आऊँगी, थोड़ा सा घड़ी कर लूँगी। तो ये सब करते करते पूरा शाम निकल जाती है। और कपड़े वगैरह जो है ना मैं अभी घड़ी कर लूँगी। रोशनी अपना खाना खा रही है। तो कपड़े वगैरह जो है ना मैंने घड़ी कर लिया था। टॉवल अलग रखती हूँ, रोशनी के कपड़े अलग रहते हैं, मेरे अलग रहते हैं, ताकि किसी का जो है ना मिक्सअप नहीं हो, वरना ढूँढने में जो है मुश्किल होती है। तो इस तरह से मैं रख देती हूँ सारा कुछ। और इसके बाद करीब छः बज चुके हैं, मैं आई हूँ किचन में चाय बनाने के लिए। आज चाय पीने का मन नहीं था, थोड़ा सा क्लाउडी वेदर हो रखा था, तो मैंने सोचा आज कॉफ़ी बनाया जाए। और मैंने जैसे कि थोड़े से जो पानी में है ना वन टीस्पून के करीब जो है इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड किया था, दो चम्मच चीनी डाला था दो कप के हिसाब से, और हल्के गर्म पानी में अच्छे से इसको फेंट लिया था। कॉफ़ी बिल्कुल फ्रॉथ हो चुका था और उसको डाला और फिर गर्म दूध इसके ऊपर डाल देना है। ये जो बिल्कुल ना फ्रॉथ वाली जो कॉफ़ी होती है काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छी लगती है, ये बन चुका है। तो पापा के रूम में मैंने उनका जो कॉफ़ी है, थोड़ा सा नाश्ता है ना, वो रख दिया था। मैंने एंजॉय की अपनी कॉफ़ी। तो आज का व्लॉग मैं एंड करती हूँ। नए है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, थोड़ा सा भी पसंद आए तो। Love you all to my viewers. मिलते कोई अनदर व्लॉग के साथ। Bye, stay safe.